पुश्कर पाप मोचनी टेंपल और पाप मोचनी टेंपल पे पहुच के आई गाट माइफ फिर वहां कुछ वक्त रुकने के बाद मैंने अपनी दूसरी हाइक कंटिन्यू करे कि पहाडों में गुफा है जहां पे अगस्त मुनी ने सौ साल से ज्यादा तपश्या करी हुई है जो मेरी तीसरी हाइक थी वो मुझे ले जाती हुई श्रामित्र तेंपल की तरफ तो मैंने पंडित जी से पूछा वहां तक का रास्ता क्या है तो उन्होंने मुझे दो रास्ते बताए बेसिकली एक नॉर्मल सी ट्रेल थी और जो दूसरा रास्ता था वो पहाडों से होके जाता था तो मैंने वो पहाडों वाला रास्ता चूस करा और आदे घंटे बाद मुझे को रिलाइज हुआ कि मैं उन्ही पहाडों में खो चुका हूँ कि जब आप अपने खुद के रास्ते बनाने जाते हो नहीं तो बहुत ज़्यादा चांसे जोते हैं कि आप भटक जाओ गये पर उसमें भी एक खुब सूर्ती ये होती है कि ये आपको अपने वापसी का रास्ता हमेशा पता होता है तो मैंने वहां से वापस आने में ही अपनी भलाई समझे and then I started my fourth hike of the day जो की सावित्री टेंपल की hike है one of the most famous hikes in पुशकर सावित्री जी ब्रह्मा जी की पत्नी है और उन्होंने ही ब्रह्मा जी को श्राब दिया था कि आपकी पूजा सिर्फ पुशकर में होगी क्योंकि एक पूजा में शावित्री जी को देरी हो गई तो ब्रह्मा जी ने गायत्री जी से जो की पुशकर में एक गूजर ही लड़की थी उनसे शादी करके उनको सावित्री जी का प्लेस दे दिया था पुष्कर इस फिल्ड विट ऐसे चोटे चोटे हाइक्स और आप आदे घंटे में किसी भी क्लिफ के तॉप पहुन सकते हो and you can just embrace the chaos of this mystic city and that's how I spend my day in पुष्कर visited the only Brahma temple in the world meditated in a cave and did four hikes in a day you